हम स्टार्ट करेंगे transcription के साथ, ठीक है। transcription मतलब क्या, डीएनए से आरएनए बनना। <laughs> डीएनए से आरएनए बनने को हम कहते हैं transcription. बोलना आसान है बट डिस्क्राइब करना इट्स वेरी टफ, ठीक है, बहुत लेंथी है क्योंकि इसमें बहुत सारा बात है। तो इसमें हम बात करेंगे introductory part, that is transcription और transcription unit क्या होता है, ठीक है। इसका बाद हम देखेंगे आपका transcription in prokaryotes पढ़ेंगे एंड यूकैरियोट्स, दोनों में अलग अलग तरीके से transcription होता है, सब पढ़ेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं transcription. transcription मतलब क्या, it is the process of copying genetic information कहाँ से, from one strand of DNA into RNA. कोई एक ही स्ट्रैंड से कॉपी होगा, जैसे कि ये आपका डीएनए डबल स्ट्रैंड है, ठीक है, और एक पकड़ लीजिए अगर ये थ्री डैश टू आपका ये फाइव डैश है तो दूसरा क्या होगा आपका five dash to three dash होगा। तो यहाँ से आपका आरएनए बनने वाला है, यहाँ से आरएनए बनेगा और आरएनए बनने से भी वहाँ में एक न्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड बनेगा। तो कौन लगाएगा वो, आरएनए पॉलीमरेज लगाता है। तो आरएनए पॉलीमरेज भी सेम कौन से डायरेक्शन में काम करेगा आपका, five dash to three dash direction में ही काम करेगा। तो थ्री डैश टू फाइव डैश, अगर ये three dash to five dash है तो आपका आरएनए जो है यहीं से बनेगा, फाइव डैश टू इस तरीके से थ्री डैश बनना चालू होगा। कहने का मतलब है एक ही स्ट्रैंड जो है आपका काम करेगा और जो स्ट्रैंड से आपका आरएनए बनेगा उसे हम कहते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड, टेम्पलेट, ठीक है, या फिर सेंस स्ट्रैंड भी कहते हैं, ठीक है। एक बात थोड़ा जान के रखिए बस। यहाँ में डिफरेंस क्या होगा, डीएनए में अगर आपका थायमिन है तो आरएनए में आपका क्या होगा, एडिनाइन होगा। अगर डीएनए में आपका ग्वानिन है तो आरएनए में साइटोसिन कॉपी होने वाला है। और डीएनए में अगर आपका सॉरी हाँ डीएनए में अगर एडिनाइन है तो आरएनए में आपका एडिनाइन नहीं होगा, आरएनए में यूरासिल होगा, क्योंकि आरएनए में थायमिन एब्सेंट होता है। बस इतना ही फर्क है और प्रोसेस चलने से आपको पता चलेगा, don't worry. So here adenine form base with uracil, thymine नहीं होता ना आरएनए में इसलिए, ठीक है। सो इस तरीके से ये डीएनए डबल स्ट्रैंड है, आरएनए पॉलीमरेज आता है, सिंगल स्ट्रैंडेड आपका एमआरएनए बना लेता है कोई एक स्ट्रैंड से। कौन सा स्ट्रैंड से, जिसका direction three dash to five dash होगा। क्यों? क्योंकि नया स्ट्रैंड जो बनेगा वो हमेशा five dash to three dash direction में बनेगा इसलिए, और उसे हम कहते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो इसमें कौन काम करता है मेरा, आरएनए पॉलीमरेज बनाएगा आरएनए डीएनए से, बट किससे बना रहा है, डीएनए से बना रहा है ना, तो डीएनए पे डिपेंड है। सो हम कहते हैं DNA dependent RNA polymerase catalyzes polymerization only in five days to three days direction. Therefore DNA का थ्री डेज टू फाइव डेज वाला स्ट्रैंड जो है वो क्या करेगा, टेम्पलेट हिसाब से काम करेगा। इसे हम सेंस स्ट्रैंड भी कहते हैं, ठीक है। और five days to three days जो है वो उसे हम कहते हैं कोडिंग स्ट्रैंड। भाई उसको भी तो कोई काम देना पड़ेगा ना। डीएनए का अगर ये डबल स्ट्रैंड है सपोज, पकड़ लिया हमें ऐसा, अगर ये डबल स्ट्रैंड है, ये three days to five days है, ठीक है, और ये five days to three days. So एक को तो आपने टेम्पलेट बोल दिया, सेंस स्ट्रैंड बोल दिया, यहाँ से आपका आरएनए बन जाएगा, ठीक है, five days to three days direction में सिंगल स्ट्रैंड। तो भाई इस स्ट्रैंड का भी तो कुछ तो काम देना पड़ेगा ना, तो साइंटिस्ट लोगों ने इसको कोडिंग स्ट्रैंड बोल दिया। जाओ और भी कुछ इसका काम दिया है मैं बताऊंगा, इसको कोडिंग स्ट्रैंड बोल दिया, ठीक है। सो इसको हम कोडिंग या नॉन टेम्पलेट, क्योंकि ऊपर वाला टेम्पलेट है तो ऊपर वाले जो टेम्पलेट है उसको हम नॉन कोडिंग स्ट्रैंड भी कहते हैं, ठीक है, नॉन कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है, टेम्पलेट वाले को अपोजिट को। सो देखिए अभी क्या होगा। नाउ इसमें आपका सपोज ये डीएनए का, डीएनए का ये डबल स्ट्रैंड है इस तरीके से, सपोज ये three days to five days, ये five days to three days, sorry five days to three days, ठीक है। सो यहाँ से सिर्फ आपका यही five days to three days इस तरीके से बनेगा, कोई एक ही स्ट्रैंड से आपका आरएनए बनेगा, दोनों स्ट्रैंड से नहीं बनेगा। क्योंकि अगर यहाँ से भी आपका आरएनए बन जाएगा, सपोज इधर से आपका five days to three days में जाके अगर बन रहा है, दोनों स्ट्रैंड से आरएनए बना, तो भाई आरएनए कॉम्प्लीमेंट्री होगा कि नहीं, तो आरएनए भी डबल स्ट्रैंड बना लेगा, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा, कॉम्प्लीमेंट्री होकर पेयर बना लेगा। तो यही कारण है कि दोनों स्ट्रैंड कॉपी नहीं होता, कोई एक स्ट्रैंड ही कॉपी होता है three days to five days वाला। दूसरा चीज़, अगर कोई कारण से दो स्ट्रैंड आरएनए बन गए, दोनों स्ट्रैंड से दो आरएनए बन गया और कोई कारण से कॉम्प्लीमेंट्री नहीं हुआ, सो ये आरएनए का अलग प्रोटीन बनाएगा, दूसरा स्ट्रैंड से जो आरएनए बना वो अलग प्रोटीन बनाएगा। सो ये कारण है कि both strand are not copying during transcription. So पहला कारण ये है कि the code for protein is different in both strand. देखिए ये डीएनए का डबल स्ट्रैंड है, एक में three days to five days में क्या कोड है, ए टी जी सी और भी बहुत है, तो दूसरा वाला इसका अपोजिट में क्या है, टी ए सी जी, उसका अपोजिट वाला। तो यहाँ से भी अगर आपका आरएनए बना अलग स्ट्रैंड का, यहाँ से भी अगर आपका आरएनए बना अलग स्ट्रैंड का, तो भाई ये जाके अलग प्रोटीन बनाएगा, ये जाके अलग प्रोटीन बनाएगा, पहला दिक्कत। दूसरा, ये आरएनए और ये आरएनए तो कॉम्प्लीमेंट्री होगा ना, कैसे होगा देखिए, सपोज ये वाला स्ट्रैंड से आपका बन रहा है आरएनए, तो देखिए ए का बदली क्या आएगा यू, टी का बदली क्या आएगा ए, जी का बदली क्या आएगा सी, और सी का बदली क्या आएगा जी। सपोज ये बना रहा हूँ आपका, ठीक है, कैसे डन है five days to three days. तो यहाँ में जो होगा देखिए five days to three days, so यहाँ में जो बनेगा टी का बदली क्या आएगा आपका, यहाँ में टी का बदली ए आएगा, ए का बदली क्या आएगा यू आएगा, सी का बदली क्या आएगा जी, और ये जी का बदली क्या आएगा सी। तो देखिए ए यू का साथ पेयर किया, यू ए के साथ, जी सी का साथ एंड सी जी के साथ। तो भैया दोनों आरएनए जो बना वो कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लेगा, और डबल स्टैंडर्ड आरएनए तो कोई काम का ही नहीं है, ट्रांसलेशन होगा ही नहीं, फिर प्रोटीन बनेगा ही नहीं, ठीक है। सो इसलिए कोई एक ही स्ट्रैंड कॉपी होता है, कौन, three days to five days वाला, उसे हम कहते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड, और उसका अपोजिट वाले को हम क्या कहते हैं, कोडिंग स्ट्रैंड। सो एंट्रेंस में क्वेश्चन पूछते हैं आपको, ऐसा दे देगा डीएनए का दो स्ट्रैंड, एक three days to five days यही पकड़ लो और एक five days to three days, और आपको बोलेगा अभी एमआरएनए का सीक्वेंस क्या है बताओ, तो आप थ्री डेज वाले का साथ ढाई मार के बना देना ना five days to three days mRNA का, ठीक है। सो ये जो बनता है एग्जैक्टली ये कोडिंग स्ट्रैंड का ही कॉपी होता है। जो आरएनए बनेगा वो कोडिंग स्ट्रैंड का ही कॉपी होता है। क्यों? क्योंकि इसका ही तो कॉम्प्लीमेंट्री होगा ना। देखिए फाइव डेज में सिर्फ डिफरेंस ये है कि टी का जगह में यू आ रहा है। देखिए यहाँ में थ्री डेज में यहाँ जी था तो देखिए जी, सी था तो सी, क्योंकि भाई ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री से बन रहा है तो अभी ऑब्वियसली कोडिंग वाले का ही कॉम्प्लीमेंट्री से बनेगा ना। समझ रहे हो? समझ रहे हो कि नहीं? नहीं समझ रहे हो तो एक बार ध्यान दे दो, थोड़ा टाइम लगेगा तो लगने दो, बेसिक समझाना बहुत ज़रूरी है। सपोज ये फाइव डेज है, सपोज ये थ्री डेज है, यहाँ मैं ए टी जी सी ले रहा हूँ मैं, फाइव डेज हो गया ये डीएनए, ठीक है। और यहाँ मैं दूसरा स्ट्रैंड क्या हो गया आपका, फाइव डेज होगा, तो ए का बदले क्या आएगा, डीएनए बता रहा हूँ ये T A C N G, और यहाँ थ्री डेज। सो आपका आरएनए बनेगा ये वाला स्ट्रैंड से, इस वाले को कॉपी करेगा ना, five days to three days, तो फाइव डेज में क्या आएगा आरएनए में, ए का बदली यू आएगा, टी का बदली क्या आएगा आपका, ए आएगा, जी का बदली क्या आएगा, सी आएगा, एंड सी का बदली जी आएगा, इधर थ्री डेज। सो ये जो आपका आरएनए बना है ये तो डिटो आपका ये वाला है ना, कोडिंग स्ट्रैंड का कॉपी है ना। देखिए सिर्फ डिफरेंस यहाँ है कि टी का बदली यहाँ यूरासिल है, क्योंकि आरएनए में थायमिन नहीं होता, वही बता के रखा हुआ है। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन दे तो आप मिस्टेक नहीं कीजिएगा, ठीक है, मिस्टेक नहीं करना है, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो। Now transcription unit, transcription unit क्या होता है, देखिए बहुत ही सिंपल है transcription unit. So transcription unit जहाँ transcription होने वाला है डीएनए में, ठीक है, सो हमें तीन रीजन होता है, transcription unit में तीन रीजन होता है। सो transcription मतलब क्या है, इस यूनिट मतलब it is the segment of DNA between the site of initiation and termination of transcription. अब डीएनए का तो पूरा स्ट्रैंड में transcription होगा नहीं, कोई पर्टिकुलर जगह से स्टार्ट होगा और कोई पर्टिकुलर जगह में खत्म हो जाएगा। जहाँ से स्टार्ट होगा उस रीजन को हम कहते हैं प्रोमोटर रीजन डीएनए का, transcription का प्रोमोटर रीजन कहते हैं। और जहाँ transcription खत्म हो जाता है हम कहते हैं टर्मिनेटर। और बीच में जो स्ट्रैंड कॉपी होने वाला है उसे हम कहते हैं स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है। सो देखिए अभी कोडिंग स्ट्रैंड का और एक काम था, मैंने बोला था ना, तो अभी देखिए सो तीन रीजन होता है इसमें, प्रोमोटर रीजन जहां आपका आरएनए पॉलीमरेज इस तरीके से आएगा, आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा और यहाँ से आपका सिंथेसाइज करवाना चालू कर देगा टेम्पलेट स्ट्रैंड से, ठीक है। सो प्रोमोटर रीजन है जहाँ आरएनए पॉलीमरेज आकर बाइंड करेगा, ठीक है। और फिर ये जो रीजन है जहाँ उसको कॉपी करने वाला है, डीएनए से कॉपी करके आरएनए बनेगा, वो वाला पार्ट को हम कहते हैं स्ट्रक्चरल जीन। कब तक कॉपी करेगा, जब तक एक रीजन नहीं आ जाता, जिसे हम कहते हैं terminator. So terminator it is the site where transcription stop. ये ऐसा साइट है जहाँ transcription स्टॉप हो जाता है। सो transcription में तीन यूनिट होता है, प्रोमोटर जहाँ आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करेगा, जीन जिसको कॉपी करके आरएनए बनने वाला है जो डीएनए का सेगमेंट को, और जहाँ स्टॉप होगा उसे हम कहेंगे टर्मिनेटर, ठीक है। सो भैया सब काम तो इसी को दे दिया, टेम्पलेट स्ट्रैंड कहते हैं, सेंस स्ट्रैंड भी कहते हैं। तो कोडिंग वाले का क्या काम है, इसे कोडिंग स्ट्रैंड तो नाम दे दिया, चलो भाई तेरा नाम दे दिया जाता है। तो इस कोडिंग स्ट्रैंड वाले को साइंटिस्ट लोग ने कुछ काम दिया, क्या दिया, साइंटिस्ट ने बोला कि कोडिंग स्ट्रैंड वाले भैया तुम्हारे बेसिस पे ही मैं प्रोमोटर और टर्मिनेटर का नामकरण रखूँगा।
तुम्हारे बेसिस पे मैं प्रोमोटर और टर्मिनेटर का नामकरण रखूंगा। तो अगर पूछा जाए हम इस फिगर को देख के आपको कि प्रोमोटर किस साइड में है, तो आप क्या बोलोगे? It is located toward the five dash of coding end, ठीक है, located toward five dash end, three dash end नहीं बोलोगे आप, टेम्पलेट स्ट्रैंड को देख के नहीं बोलोगे, आप कोडिंग स्ट्रैंड को देख के बोलोगे। और आपको पूछा जाएगा टर्मिनेटर किस साइड है भैया, तो टर्मिनेटर देखो किस साइड है कोडिंग स्ट्रैंड का, इधर क्या है थ्री डैश एंड, तो आप बोलोगे terminator is located toward the three dash end, ठीक है। और ये वाला पोर्शन प्रोमोटर का इधर वाला पोर्शन को हम अपस्ट्रीम कहते हैं, अपस्ट्रीम, और इधर वाले पोर्शन को टर्मिनेटर का इधर वाले पोर्शन को हम कहते हैं डाउन स्ट्रीम, याद रखिएगा, ठीक है। सो कोडिंग स्ट्रैंड का साइंटिस्ट लोगों ने एक काम दे दिया कि भाई प्रोमोटर और टर्मिनेटर को मैं तेरे थ्रू से नाम रखवाऊंगा। सो अगर ऐसा फिगर में देखे आपका कोई से भी फिगर देखे पूछे तो आप सबसे पहले देखिएगा कोडिंग स्ट्रैंड कौन सा है, और कोडिंग स्ट्रैंड कौन सा होगा, obviously five dash to three dash वाला। तो उस बेसिस में आप नाम बोलोगे कि भाई प्रोमोटर क्या है, कोडिंग स्ट्रैंड के फाइव डैश एंड में है, टर्मिनेटर कोडिंग स्ट्रैंड के थ्री डैश स्ट्रैंड में है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। एंड ऑलरेडी बता ही दिया कि इधर में जो है प्रोमोटर का रीजन का इधर का आप क्या बोलते हो, अपस्ट्रीम रीजन बोलते हो, और टर्मिनेटर का इधर वाला रीजन को आप क्या बोलते हो, डाउनस्ट्रीम रीजन बोलते हो जीन का, ठीक है। सो ये transcription unit का थोड़ा बेसिक्स था, और भी कुछ बताते हैं चलिए। अब जीन और सिस्ट्रॉन में आपको बताते हैं, ठीक है, जीन और सिस्ट्रॉन में बताते हैं। सो ये है डीएनए। सो ये डीएनए का इतना पार्ट से सपोज आपका बनेगा आरएनए, और आरएनए से बाद में जाके बनेगा प्रोटीन। सो ये फंक्शनल पार्ट ऑफ डीएनए जिससे आरएनए बनेगा, इसे आप बोलते हो जीन। सो जीन क्या है, फंक्शनल पार्ट ऑफ जीन है जिससे आपका आरएनए बनेगा, आरएनए के लिए कोड करेगा, ठीक है। और सिस्ट्रॉन क्या है, सिस्ट्रॉन डीएनए का वो पार्ट है, ये डीएनए का वो पार्ट है जिससे आपका डायरेक्ट प्रोटीन बनेगा। डीएनए का वो पार्ट है जो प्रोटीन बनता है उसे हम कहते हैं सिस्ट्रॉन। तो cistron is the segment of DNA coding for a polypeptide during protein synthesis. It is the largest element of a gene. मतलब कि जीन मतलब क्या, जो एमआरएनए बनाने वाला है, मतलब आरएनए बनेगा डीएनए का पार्ट, और वो आरएनए से तो प्रोटीन ही बनेगा ना, तो अल्टीमेटली प्रोटीन डीएनए से ही तो सिग्नल आ रहा है ना। सो डीएनए का वो पार्ट जो आपका पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड करता है उसे आप बोलते हो cistron. It can be monocistronic और it can be polycistronic, याद रखना है, मोनोसिस्ट्रोनिक एंड पॉलीसिस्ट्रोनिक। मोनोसिस्ट्रोनिक मतलब क्या, ये डीएनए सेगमेंट है, ये यहाँ इतना कोड किया आपका आरएनए बना, ये यूकार्योट्स में होता है, हमारे में होता है, ठीक है। और ये आरएनए से एक सिंगल प्रोटीन बनेगा, obviously single protein, single gene से सिंगल प्रोटीन बनेगा ये। तो ऐसा जीन देखो, एक फ्रेगमेंट है जीन डीएनए का, उससे एक ही प्रोटीन बना, तो इसे क्या बोलोगे, वन सिस्ट्रॉन। सिस्ट्रॉन मतलब पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड कर रहा है, एक प्रोटीन। और अगर कोई कारण से ये प्रोटीन आपका ये पॉलीपेप्टाइड एक, दो पॉलीपेप्टाइड, तीन पॉलीपेप्टाइड, तीन अलग अलग प्रोटीन बनेगा। आरएनए तो बन गया, आरएनए से तीन अलग अलग अगर पॉलीपेप्टाइड बना इसी डीएनए का फ्रेगमेंट से, इसी जीन से, तो ऐसे वाले जीन को आप क्या बोलोगे? पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन, जो कि प्रोकैरियोट्स में दिखता है, ठीक है। So structural gene transcription unit में जो स्ट्रक्चरल जीन है वो दो टाइप का होता है, मोनोसिस्ट्रोनिक स्ट्रक्चरल जीन मतलब मोनोसिस्ट्रोनिक जो कि यूकैरियोटिक्स में दिखता है। इसमें क्या है कि कोडिंग सीक्वेंस जो होता है एक ही के लिए कोड करेगा, एक ही प्रोटीन के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आपका स्प्लिट अरेंजमेंट देखने को मिलता है। स्प्लिट अरेंजमेंट, स्प्लिट अरेंजमेंट मतलब क्या? तो स्प्लिट अरेंजमेंट मतलब क्या होता है, हमारे, हमारे जीन में डीएनए से आपका उस जीन में कोई कोई सपोज ये अगर डीएनए का डबल स्टैंडर्ड है तो यहाँ कोई कोई कोडिंग पार्ट होगा और कोई कोई नॉन कोडिंग पार्ट होगा, कोई कोई बेकार का पार्ट होता है, कोई कोई अच्छा पार्ट होता है। तो बेकार का पार्ट को हम बोलते हैं इंट्रॉन, ठीक है, इंट्रॉन। बेकार वाला पार्ट को हम क्या बोलते हैं? इंट्रॉन बोलते हैं। और अच्छा वाला जो पार्ट होता है उसे हम कहते हैं एक्सोन कहते हैं। ई से एक्सोन, ई से याद रखना एक्सप्रेस करेगा, जो अपने आप को एक्सप्रेस करता है जीन का पार्ट उसे हम एक्सोन कहते हैं, ठीक है। तो मोनोसिस्ट्रोनिक में आपका एक्सोन और इंट्रॉन दोनों दिखता है, जो कि यूकैरियोटिक्स में होता है हमारे में, इसलिए हमारा transcription थोड़ा मुश्किल होता है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। हमारा transcription जब होगा ना तो हम क्या करेंगे, इस इंट्रॉन को हटा देंगे, क्योंकि intron is non coding part और उसे हम स्प्लाइसिंग कहते हैं। बताऊंगा मैं आगे में, अभी बस थोड़ा समझ लो बस। मोनोसिस्ट्रोनिक और पॉलीसिस्ट्रोनिक तो समझ गए, ये भी समझ लो अभी। और पॉलीसिस्ट्रोनिक मतलब क्या है, प्रोकैरियोटिक्स में दिखेगा। यहाँ कोई स्प्लिट अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता, बट ये एक ही जीन में अलग अलग जीन दिखाई देगा। देखिए ये एक ही एक फंक्शनल जीन है, बट यहाँ में देखिए ये जीन वन अलग, मतलब ये तीनों मिलकर तो एमआरएनए बनाएंगे, पर ये जीन वन से अलग प्रोटीन बनेगा एक, जीन टू से अलग प्रोटीन बनेगा और जीन थ्री से अलग प्रोटीन बनेगा। तो सिस्टोन मतलब क्या, डीएनए का वो पार्ट जो प्रोटीन बनाता है सिस्टोन मतलब। तो यहाँ में देखिए तीन डीएनए से तीन प्रोटीन बन रहा है, तो क्या हो गया, पोली हो गया कि नहीं, पोली मतलब मेनी, तो यहाँ मेनी सिस्टोन है। सो इससे वाले दिखते हैं हमारे प्रोकैरियोटिक्स में, ठीक है, पॉलीसिस्ट्रोनिक जीन। और मोनोसिस्ट्रोनिक हमारा दिखता है किसमें, यूकैरियोटिक्स में, जिसमें जीन का पार्ट से सिर्फ एक ही प्रोटीन बनेगा। पर मोनोसिस्ट्रोनिक जीन जो हमारे में दिखता है उसमें कोडिंग और नॉन कोडिंग पार्ट दोनों होता है। कोडिंग पार्ट जो एक्सप्रेस करेगा उसे हम एक्सोन कहते हैं, नॉन कोडिंग पार्ट को इंट्रॉन कहते हैं। थोड़ा अगर समझ में नहीं आया हो ये इंट्रॉन एक्सोन का पार्ट तो टेंशन मत लीजिए, नेक्स्ट वीडियो में सब समझ में आएगा, ठीक है। अभी तो यहाँ बस बेसिक्स क्लियर कर रहा था, transcription तो अभी स्टार्ट ही करूँगा मैं प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों में, ठीक है। तब तक के लिए स्टे ट्यून रहिए, कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। And stay tune for the next video. Thank you very much.